तो stock market में कैसे आप Swing trading करके एक बढ़िया रिटर्न बना सकते हो। लाइक आपके पास अगर छोटा कैपिटल भी है उसके बावजूद आप दस हजार, बीस हजार, पचास हजार, एक लाख, डेढ़ दो लाख रुपए तक महीने का कैसे stock market में Swing trading करके निकाल सकते हो, ये वीडियो में आपको पता चलने वाला विद प्रूफ। मैं भी आपको दिखाऊंगा, अपना एक ट्रेड आपके साथ शेयर करूंगा जिसमें मैंने इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज जो रिजल्ट मिलता है मार्केट में वो भी कितना छोटा टाइम पीरियड में आपको वो भी बताऊंगा, साथ ही उस ट्रेड के पीछे का लॉजिक बताऊंगा, साथ ही मैं ये भी बताऊंगा किस स्ट्रेटजी के बेस पर क्या देख के मैंने वो ट्रेड लिया था और आप भी इस चीज़ का फायदा उठा के अपना trading में कैसे इस चीज़ को इंप्लीमेंट कर सकते हो। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली बात तो देखो, मैं ट्रेड लेने के लिए बहुत दिनों से वेट कर रहा था इंडिगो पेंट्स में। इंडिगो पेंट्स एक बहुत अच्छा स्टॉक था जिसका आईपीओ अराउंड आया था सिक्सटीन हंड्रेड के आसपास। उसके बाद मार्केट यहाँ से आप देख सकते हो काफी ऊपर गया, बट सस्टेन नहीं कर पाया। फिर एक रेंज बनाया, इस रेंज के नीचे निकलना शुरू किया और यहाँ तक आने के बाद ये एक एरिया बनाया इस जगह पे। अगर मैं वीकली कैंडल में हूँ उसको डेली कैंडल में आ जाऊँ तो आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे काफी दिनों तक मार्केट टाइम पास किया। एक बार को लगा कि इस लो को जैसे ही ब्रेक करके मार्केट ऊपर जा रहा है, जैसे कि यहाँ से, तो एज पर मेरा सेटअप, मेरा सेटअप क्या था कि अगर मल्टीपल टाइम किसी सपोर्ट को एक ट्रेंडिंग स्टॉक रिस्पेक्ट कर रहा है तो जिस दिन वो सपोर्ट ब्रेक होगा यानी कि वहां पे ऑपरेटर को काफी ज्यादा लिक्विडिटी मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे अगर बड़े प्लेयर बाय करना चाहेंगे तो कोई माल बेचने के लिए रेडी ही नहीं है, माल कहाँ बिकेगा। या तो बहुत बड़ा जिस दिन आपको टारगेट मिल रहा है, या तो पैनिक जहां पे हो रहा है, लोग जहां पे अपना पोजीशन छोड़ेंगे, स्टॉप लॉसेस जहां पे पड़े हुए हैं। उसके लिए इस पॉइंट को मैंने टारगेट किया। देखो मल्टीपल ट्रेड्स चलते रहते हैं हमेशा। अब इस चीज को मैं फ्यूचर पे शिफ्ट करने वाला हूं कुछ ही दिनों में। मैंने टारगेट भी किया था कि एसबीआई कार्ड में मुझे एक लाख एक ट्रेड में कमाना है, बट फिर मैंने बोला चलो लास्ट एक स्टॉक में ट्रेड कर ही लेते हैं, अब फ्यूचर में आएगा। अगला ट्रेड जो मैं प्लान करने वाला हूँ वो भी आपको बताऊंगा कौन सा है। यहाँ से फिर देखो मार्केट बहुत दिन तक टाइम पास कर दिया। फिर ये trading जो मेरा क्राइटेरिया था, मेरा सेटअप था, जो कि आप वीडियो में देखे होगे, उस पर फिट नहीं बैठा। फिर मार्केट ने वही सेम सेटअप बनाया यहां पर। ये कंपनी फंडामेंटली ठीक ठाक कंपनी थी, बहुत बढ़िया भी नहीं बोल सकते तो खराब भी आप नहीं बोल सकते हो। यहां पे यही सेटअप बना, हजार का एक राउंड नंबर भी था। और मैं आपको बताता हूं, कभी भी मैं गिरते हुए चाकू को पकड़ने की कोशिश नहीं करता हूं क्योंकि हाथ कट जाएगा। जब तक उसका नोक ऊपर की दिशा में नहीं जाता तब तक, जब तक मेरे हाथ में वो ग्रिप नहीं आएगा तब तक मैं गिरता हुआ चाकू नहीं पकड़ूंगा। देखो गिरता हुआ चाकू पकड़ोगे तो आपके हाथ में हो सकता है वो वाला चीज़ आ जाए जिसमें धार रहता है, बट अगर आप एक बार ग्रिप रेडी हो गया तो आप ग्रिप पकड़ोगे तो फिर टेंशन नहीं है। तो मार्केट ने यहाँ पे फाइनली बुलिशनेस दिखाया इस जगह पे। यहां से दिखाने के बाद मार्केट फिर थोड़ा रिट्रेस करके इस लेवल को जब ब्रेक किया, क्योंकि मार्केट में देखो होता क्या है, जब मार्केट यहां से यहां तक कंसिस्टेंट गिर रहा है, हजार आ गया दो हजार से मार्केट ना, तो लोगों को पता है कि थोड़ा रिट्रेसमेंट तो ये करेगा। अब एक ही बार में जब कर देता है मार्केट इतना बड़ा मोमेंटम, जो कि करीब करीब यहां से एक दिन में आप देखो चौदह पंद्रह परसेंट का मोमेंटम, तो लोग कूदना शुरू कर देते हैं कि अब तो मार्केट यहीं से भाग जाएगा, यहीं से भाग जाएगा। बट मार्केट का एक रूल है कि रिटेलर कभी पैसा नहीं कमा पाएंगे, उसको बाहर कराना है।
वो आपको एक हज़ार के नीचे फिर लेके गया मार्केट को। यहाँ पे मिलता है गोल्डन अपॉर्चुनिटी। मैंने कुछ क्वांटिटी यहाँ पे उठाया एंड कुछ क्वांटिटी मैंने इस कैंडल के बाद यहाँ पे उठाया। टोटल 100 क्वांटिटी निकाला था, जिसमें से 25 क्वांटिटी अभी मेरे पास अवेलेबल है। 25 क्वांटिटी मैंने यहाँ पे एग्जिट किया और 50 क्वांटिटी मैंने इस पॉइंट के ब्रेकआउट होने पर इस दिन एग्जिट किया, क्योंकि यहाँ पे भी एक मेजर जो जिस तरह मैं नीचे का स्टॉप लॉस कटने के बाद एंट्री करता हूँ, उसी टाइप से मैं ऊपर का स्टॉप लॉस कटने के बाद एग्जिट भी करता हूँ। और 25 क्वांटिटी अभी आप देख सकते हो यहाँ पे अवेलेबल है, जो कि है इंडिगो पेंट्स। 39% का आपको दिख रहा होगा रिटर्न, जो कि अगर आप इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज बोलोगे ना, ऑलमोस्ट करीब करीब बाईस तेईस हजार का प्रॉफिट इस ट्रेड में बना है। बट दस हजार अभी दिख रहा है आपको, इस चीज को छोड़ो, आप ये देखो 39%। आपको समझ में आ रहा है क्या होता है स्टॉक में 39%, बहुत बड़ा रिटर्न होता है। अभी मैं आपको इसका एनालिटिक्स में इसका शेयर करता हूँ डिटेल्स, देखो अभी ट्वेंटी ट्वेंटी एट के चल रहा है प्रॉफिट अभी करेंटली Swing trading में, जैसे इसको फ्यूचर में करने वाला हूँ मैं कुछ दिन में, तो 1045 के रेट से बाइंग है एंड 1458 का करेंटली प्राइस चल रहा है, उनचालीस परसेंट का रिटर्न है। और मार्केट में ये रिटर्न कहाँ से कहाँ तक में बना, एज पर आवर सेटअप ये ट्रेड आपको यहाँ पे भी बना जहाँ पे मैंने एंट्री लिया था, और यही स्टॉप लॉस रहता अगर आप मल्टीपल एंट्री नहीं करते तो, क्वांटिटी को पिरामिडिंग नहीं करते तो। और यहाँ पे आपको अगर रिटर्न आज के लेवल पे देखोगे तो वन इस टू सिक्सटीन का रिस्क रिवॉर्ड होता है, जो कि कितना बड़ा रिजल्ट होता है आप सोच सकते हो। दूसरी बात, मैंने Telegram चैनल अपना स्टार्ट किया है Stock Learners का, इससे पहले नहीं था क्योंकि मैं थोड़ा आलसी लेजी पर्सन हूँ, बट फिर भी आज मैंने आपको एक ट्रेड वहाँ पे प्रोवाइड कराया, बहुत सारे मेंबर नहीं है, आप लोग ज्वाइन कर लेना, ठीक है। वन इस टू टेन का रिस्क रिवॉर्ड बोल दिया था ग्यारह बज के एक बज के सत्रह मिनट में, and on Indigo Paints small risk high reward good probability. इस जगह पे एक बज के सत्रह मिनट में मैंने आपको बताया कि इंट्राडे में भी आप बाय कर सकते हो, क्योंकि मेरे रडार पे आ गया ये स्टॉक। ये चीज पोस्ट हुआ है एक बज के सत्रह मिनट में एंड अगला कैंडल यानी कि पांच मिनट का कैंडल जो है बाईस, पांच मिनट बाद ये हाई लगाता है 1452 का एंड देन, देन 1463 का, यानी एक सत्रह में और ये एक तेईस में, पांच मिनट के अराउंड में ये stock one is to six seven का आपको रिस्क रिवॉर्ड दे दिया। क्या ये चीज ऐसे ही रैंडमली आप लग के भरोसे कर सकते हो? नहीं, हर चीज का एक मेथड होता है। आप मार्केट में जब टाइम दोगे आपको समझ में आएगा, शॉर्टकट मारने के चक्कर में नहीं रहोगे तो फिर समझ में आएगा। अब इसका ये भी मतलब नहीं है कि आप एक अच्छा एनालिसिस कर लो तो सीधे जिंदगी भर का कमाई इस स्टॉक में डाल दो। जैसे जैसे आप बहुत सारा बार इतना बड़ा बड़ा रिस्क रिवॉर्ड अचीव करोगे, देन आपका, जैसे कि अभी मैं आप फ्यूचर में इसको शिफ्ट कर पा रहा हूँ, क्यों क्यों क्योंकि मैं मल्टीपल ट्रेड में, आप जैसे कि देखो अभी जितने भी एक्टिव ट्रेड्स हैं इसको म्यूचुअल फंड को छोड़ के ये चीज छोड़ दो, आप सबका सब ग्रीन में है। आप जब इस टाइप का रिजल्ट देखोगे, इसमें से किस, किसी में पार्शियल क्वांटिटी बुक हो चुका है, बहुत सारा ट्रेड मेरा ग्रो में चल रहा है, तो आपको ऑटोमेटिकली कॉन्फिडेंस आएगा। तो Swing trading में स्टार्ट किया, मुझे तो बहुत मजा आ रहा है। इसी चीज को आप बड़े स्केल पे लेके चले जाना है। आपने अगर Swing trading के वो दोनों वीडियोस नहीं देखे हैं तो वो देखो, जिसमें ये स्ट्रेटजी मैंने आपको पहले ही बताया था। यहाँ पे चाहते तो आप एंटर कर सकते थे, ये इकलौता स्टॉक नहीं है, सेम स्टॉक में एंट्री बना है विप्रो में, सेम स्टॉक में एंट्री बना है जीएलएस में, सेम स्ट्रेटजी में एंट्री बना है आपका आईटीसी में, बहुत सारे स्टॉक में सेम यही स्ट्रेटजी में आपको एंट्री मिला है। स्टॉप लॉसेस हिट होगा तो क्या टेंशन है जब आप वन इस टू सिक्सटीन का रिस्क रिवॉर्ड अचीव करोगे मार्केट में।
यही दस हजार का प्रॉफिट, यही बीस हजार का प्रॉफिट एक लाख दो लाख इजीली बन जाएगा। अभी मैं एक ट्रेड प्लान किया हूं, कोर्स के स्टूडेंट के साथ शेयर करूंगा कुछ ही दिन में। वहां पे हम लोग छह डिजिट का प्रॉफिट अचीव करने का प्लान कर रहे हैं विथ बहुत छोटा रिस्क, क्योंकि रिस्क देखो मार्केट में रहता है, बहुत छोटा रिस्क, और टारगेट रहेगा एक लाख का, कैपिटल डेढ़ से दो लाख का ही कैपिटल यूज होने वाला है एक लॉट फ्यूचर में। सिर्फ एक लॉट फ्यूचर में एक लाख का प्रॉफिट आपको कैसे बुक करना है आप देखना, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो समझो बात को, स्ट्रेटजी बहुत तगड़ा है, काम करता है, इस चीज को अप्लाई करो मार्केट में, दबा के पैसा बनता है, कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद अगर आपको डीप नॉलेज लेना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है ऐप का, आप डाउनलोड कर लेना। तो इसी टाइप का लंबा चौड़ा ट्रेंड कैप्चर करने वाला स्टॉक आप चाहते हो कि मैं आपके लिए एनालिसिस करके बताऊं, तो आप कमेंट सेक्शन में जाके ट्रेंड लिखो, मैं आपके लिए एक दो स्टॉक जरूर बताऊंगा। तो लर्निंग करोगे तभी मार्केट में अर्निंग होगा। स्टेप बाय स्टेप चलना है, बहुत पैसा है मार्केट में, चालीस परसेंट का रिटर्न आप समझो कि अगर आपके पास एक टाइम के बाद एक से दो करोड़ का कैपिटल होगा, यही एक एक ट्रेड में तीस लाख चालीस लाख का प्रॉफिट बनेगा। एक ट्रेड में आप, आपको दिन भर मार्केट में बैठ के झक मारने का भी जरूरत नहीं पड़ेगा अगर इस चीज को स्केल करोगे।